का हमारे चैनल में स्वागत है। और देखिए, अगर आप हमारे चैनल में नए हैं और सब्सक्राइब नहीं किया तो देखिए लाल बटन यहाँ पे है और बेल आइकन में प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको नए वीडियोज़ की सूचना मिलती रहे। चलिए हम जिस स्टॉक के बारे में बात करेंगे उसका नाम है Bata India. बाटा की कंपनी के पहले मैं कुछ एक प्रोडक्ट्स की झलक दिखा दूँ। हालांकि सभी परिचित हैं, बहुत लोगों ने पहना होगा आप लोगों में से, और फिर भी मेरी एक, एक औपचारिकता होती है, फॉर्मेलिटी, कि मैं कुछ प्रोडक्ट्स भी दिखा दूँ। हो सकता है बहुत लोगों को ना पता रहता हो, चाहे छोटा गांव हो, चाहे कोई छोटा शहर हो, चाहे मेट्रो सिटीज़ हो, कहीं भी इसके शोरूम्स आपको मिल जाएंगे। या अगर शोरूम नहीं है तो इस, आ, स्पोर्ट्स के शूज़ में या शूज़ के शॉप में इनके बाटा के प्रोडक्ट्स ज़रूर मिलते हैं। <clears throat> अब सोचिए इतनी बड़ी, अ, इनकी चैन है और कितने ज़माने से ये कंपनी है, बचपन से सुनते आए हैं। और तीसरी चीज़ इनके इतने एम्प्लॉयज़ हैं और अभी तक ये कंपनी ज़बरदस्त स्ट्रॉन्ग कंपनी चल रही है और अपने प्रोडक्ट्स बेच रही है। जूते के प्रकार, सैंडल्स के प्रकार, लेडीज़ हों चाहे जेंट्स हों चाहे बच्चे हों, और सभी के लिए ज़बरदस्त प्रोडक्ट बनाती है। अब फटाफट देख लेते हैं। Bata India लिमिटेड 10 अप्रैल 2019 बारह बज के ग्यारह मिनट बी एस सी पे इसका तेरह सौ निन्यानवे रुपये यानी करीब चौदह सौ रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है। और मैं आपको एक चार्ट पे ले आया हूँ, 5 सालों के चार्ट पे। देखिए डिविडेंड हर साल पे करता, लेकिन धीरे धीरे जिस हिसाब से इसकी ग्रोथ है, ऐसी कंपनियों की ग्रोथ जो होती है ना, वही ज़बरदस्त मजबूत पहाड़ बनता जाता है, टिकाऊ होता है। और देखिए धीरे धीरे सीढ़ी के नुमा चढ़ते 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 यहाँ पे मतलब लो बनाया था इसने, यहाँ पे दिखा रहा 400 का एनीवेज। और पिछले एक साल का तो मैं दिखा दूँ आपको, एक साल का जो लो था इनका सात सौ पैंतालीस रुपया, सात सौ तिरपन क्लोज, क्लोज हुआ था और आज 1400 करीब है। मतलब एक साल में ही आपको डबल कर दिया है इसने। <laughs> कितने ज़बरदस्त कंपनी है। तो 52 वीक लो इसने 735 और हाई इसका चौदह सौ चौबीस रुपये है। एक साल में आपका पैसा डबल कर दिया है। सिक्सटी, सिक्सटी सेवन परसेंट कह रहे हैं कि बाई कर लीजिए, थर्टी थ्री परसेंट कह रहे हैं कि बेच दीजिए। और मार्केट कैप है अट्ठारह हज़ार नौ करोड़ का, अर्निंग पर शेयर है बाईस रुपये तिरासी पैसे का, पी इसका sixty one point three eight का है, बुक वैल्यू है एक सौ पंद्रह रुपये और प्राइस टू बुक है ट्वेल्व पॉइंट वन एट। और डिविडेंड भी देखिए ज़बरदस्त पे करती है। फेस वैल्यू अभी भी 5 की है, इंडस्ट्री पी है 54 की और डिलीवरेबल है thirty four point nine six percent. अब जिनका इतना बड़ा एक्सपेंशन होता है, जिनके इतने एम्प्लॉयज़ होते हैं, जिनकी इतनी शॉप्स होती हैं, उनका देखो कर्जा ज़ीरो है। मतलब इतनी कमाई है इनकी कि ये सब कुछ निकाल लेते हैं, उसके बाद भी नेट प्रॉफिट इनको इतना बचता है। तो जहां दो हज़ार मार्च 18 में 632 करोड़ की नेट सेल्स थी, वहीं जून 18 में सात सौ सत्तानवे की और सितंबर 18 में 673 की और दिसंबर 18 में 778 की। ज़बरदस्त।
नेट प्रॉफिट में जहां इनकी मार्च अठारह में के क्वार्टर में 52 करोड़ की थी और जून अठारह में 82 की हो गई और सितंबर अठारह में 55 की, लेकिन अगेन दिसंबर अठारह में ज़बरदस्त रिटर्न्स आए और 103 करोड़ की नेट प्रॉफिट में। तभी तो ऐसे स्टॉक जहां बावन करोड़ सीधे डबल हो गए नेट प्रॉफिट भी, तो स्टॉक प्राइस तो ऑब्वियसली भागेगा। ऐसी कंपनियां जिन पे कर्जा नहीं है, इनको कोई इंटरेस्ट पे ही नहीं करना है, तो ऐसे ही कंपनियां तो आपको कमवा के देती हैं, एक साल में डबल कर देती हैं। हम लोग भागते हैं कि इतना महंगा शेयर, इतना महंगा शेयर, चौदह सौ का हो गया। मालूम है कि आज थोड़े से वैल्यूएशन ऑब्वियसली महंगे हैं, और क्योंकि कस्टमर्स ऐसे होते हैं जिनके पास इतना पैसा नहीं होता कि इतने बड़े स्टॉक्स को दो चार ही खरीद लें। देखिए अभी भी गुड क्वालिटी कंपनी है, वैल्यूएशन एक्सपेंसिव दिखा रहा है, लेकिन आपको सस्ते मिले तो आप ज़रूर लें जब भी गिरे गिरावट आए। फाइनेंशियल ट्रेंड वेरी पॉजिटिव है। और रिटर्न्स पे चलते हैं। देखिए रिटर्न देखते हैं, दस सालों में इसने तेईस सौ सैंतीस परसेंट का रिटर्न दिया है जो कि बहुत ही शानदार है, और पाँच सालों में एक सौ अट्ठावन परसेंट का, चार सालों में एक सौ इकतालीस परसेंट का, तीन सालों में एक सौ पैंसठ का और दो सालों में एक सौ छियालीस परसेंट का, एक साल में इक्यावन परसेंट के आसपास का, ईयर टिल डेट में तेईस परसेंट का ज़बरदस्त, छः महीने में इसने फिफ्टी थ्री परसेंट का ज़बरदस्त रिटर्न और थ्री महीने में बीस परसेंट के आसपास, वन मंथ में पाँच परसेंट के आसपास और वन वीक में ज़ीरो पॉइंट थ्री एट परसेंट की और वन डे ज़ीरो पॉइंट हल्का सा यहाँ पे झटका लाल पे दिखा रहा है, लेकिन कोई बात नहीं। अब देखिए सब जगह रिटर्न दिया, कहीं भी आपको रेड पे निशान नहीं दिखाई दे रहा। मतलब इवन वन वीक में भी देखिए यहाँ पे जो है सेंसेक्स ने जो है थोड़ी सी डाउन साइड थी, लेकिन इसने जो है ग्रोथ दी है इस सेक्टर में। तो ज़बरदस्त Bata India कंपनी है और मैं तो यही कहूँगा जिस, जिस हिसाब से आपके वैल्यूएशन है इस कंपनी के, उस तरीके से अभी इस पे थोड़ा सा और अगर नीचे मिलता है तो लेने लायक है। और मुझे भी थोड़ा सा एक्सपेंसिव लग रहा है, लेकिन ऐसी कंपनियां देखिए क्या होता है, हो सकता है कि मिले ही ना, बहुत ज़बरदस्त कोई गिरावट आई सेंसेक्स में, ज़लज़ला आ गया तो इन पे भी मार पड़ती है, ये, ये भी नीचे आती हैं, तो वो तो ख़रीदने की एक अच्छी अपॉर्चुनिटी होती है ऐसे दिग्गज कंपनियों को। अदरवाइज़ अगर आपका व्यू है पंद्रह सोलह साल, बीस साल, पच्चीस साल, तीस साल, तो सौ दो सौ रुपये महंगा कोई मायने नहीं रखता ज़्यादा, क्योंकि आपको बस लेके रख देना, डिविडेंड खाना पीना है और आपका बनाती जाएगी, बनाती जाएगी आपको पैसे, आपके प्रोडक्ट्स। प्रमोटर्स के पास 52.96% की होल्डिंग है और एक भी शेयर गिरवी नहीं है। म्यूचुअल फंड्स की 92 स्कीम्स में पैसे लगा रखे हैं, एफ I S one fifty eight हैं और highest public share holder Aditya Birla Sun Life trustee private limited, ज़बरदस्त। और इंडिविजुअल्स हैं 11.86%।
डिविडेंड पेइंग स्टार्ट चार रुपये पर शेयर के हिसाब से डिविडेंड पे करती है और अपनी इंडस्ट्री में नंबर वन कंपनी है। Bata India Limited manufacturers footwear for men, women and children. The company manufactures shoes of various qualities such as leather, rubber, canvas and PVC shoes. Currently, the company owns brands like Hush Puppies, Dr. Scholl's, and North Star, Power, Marie Claire, Bubblegummers, Ambassador, Comfit and Wind. तो फ्रेंड्स, मुझे लगता है कि ज़बरदस्त कंपनी आपको मैंने आज बताई है और जब भी आपको इसमें कुछ गिरावट मिले लेने से चूके नहीं, भले ही एक दो शेयर लेके रख दीजिए, कोई बात नहीं। अच्छी कंपनियों के आपके पोर्टफोलियो में जगह होनी चाहिए, मैं हमेशा यही कहता हूँ। चलिए मैं आज वीडियो यहीं पे वाइंड अप करता हूँ और मेरा एक डिस्क्लेमर है कि ये कोई भी स्टॉक खरीदने या बेचने से पहले आप अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र ज़रूर मशवरा कर लें। Thanks for watching this video.